Namaskar dosto, आज के इस वाले वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या इस तरीके की जो lead acid battery होती है, चाहे फिर कार की ले लो या फिर कोई भी ले लो, छोटी battery या फिर कोई भी, ठीक है, जो जिसमें पानी डलता है, तो या तो फिर आप सील्ड lead acid battery भी देख सकते हैं, जो आ, मैंने इससे पहले जो एक वीडियो बनाया था, तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा तो देख सकते हैं, तो उसमें मैंने आपको वो दिखाया था। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, इस टाइप की जो battery होती है, चाहे फिर ट्रैक्टर की हो या फिर कार की हो, तो इसको रिपेयर करना क्या पॉसिबल है या फिर नहीं है। यूट्यूब पे आपको काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे जिसमें रिपेयर करके आपको बताते हैं, कुछ कर देते हैं, कुछ भी कर देते हैं, ठीक है। तो क्या इसको रिपेयर करना पॉसिबल है और अगर रिपेयर होगा तो किस तरीके से होगा, आज के इस वाले वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। तो इस battery के साथ मैंने क्या किया था और क्या ये चल पाई या फिर नहीं चल पाई, तो आज मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये battery बिल्कुल डेड है, ये नहीं चल रही है, ठीक है। इसके साथ हमने क्या किया था, इसका जो वाटर है वो रिफिल किया था, और एक बार इसके इसका सारा वाटर निकाल के उसके बाद इस battery को अच्छे से धो के दोबारा वाटर डाल के ट्राई किया था, लेकिन नहीं चल पाई है। तो मैं आपको बता दूं, इसके अलावा हम इसमें कुछ और कर भी नहीं सकते हैं। अगर इसकी ग्रेविटी गिर गई है तो हम उसको ठीक कर सकते हैं, और अगर इसका सेल ख़राब है तो फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे, मीठा सोडा डाल देंगे, कुछ भी कर देंगे, ठीक है, लेकिन वो सब बातें हैं, उससे कुछ भी नहीं होता है। यहाँ पर आपको अगर इस battery को रिपेयर करना है तो आप एक ग्रेविटी मीटर ले सकते हैं और उससे ग्रेविटी चेक कर सकते हैं। अगर ग्रेविटी डाउन है तो ग्रेविटी उठा सकते हैं, उसके अलावा हम उस battery में कुछ भी नहीं कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोग इसको काट के फिर नया सेल डालते हैं, लेकिन वो सब एक जुगाड़ है। तो इससे अच्छा तो मैं इस battery को वापस करके थोड़े से पैसे जोड़ के एक नई battery ही परचेस कर लूँ, ठीक है, तो ये बेस्ट रहेगा। और अगर इसको रिपेयर करना है, अगर आपके पास ऐसी कोई battery है, तो यहाँ पर क्या क्या प्रोसेस करना होगा मैं आपको इस वाले वीडियो में बता देता हूँ, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। अगर ये वाला अगर वीडियो तुमने देख लिया तो किसी भी इसी टाइप की battery जो होती है उसको रिपेयर करना आप जान जाओगे, और आपको पता भी चल जाएगा कि अगर रिपेयर होगी तो किस तरीके से होगी, और उसके अलावा आपके सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। और अगर कुछ बातें ऐसी रह जाती है जो मैं आपको नहीं बता पाता हूँ इस वीडियो में, तो आप आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको उसका आंसर देंगे, ठीक है। तो मेरे पास एक ट्रैक्टर की battery है, आप सभी को पता होगा, जो मेरे पुराने व्यूवर्स हैं उन सबको। तो उस वाली battery में क्या था, वो वो battery का एक, एक सेल ख़राब है, ठीक है। तो आपने देखा होगा पिछले काफ़ी सारे वीडियो में मैंने उसकी ग्रेविटी को उठाया था, लेकिन वहाँ पर ग्रेविटी तो उठ जाती है, लेकिन सेल अगर ख़राब है तो battery चल नहीं पाती है और उसका हम कुछ कर भी नहीं पाते हैं, ठीक है। तो उसका एक सेल ख़राब हो गया है, अब मुझे वो battery चेंज करनी पड़ेगी। और इसका तो सारा मतलब सब कुछ डे, डेड ही हो चुका है।
इसका वोल्टेज भी चार पाँच रह गया होगा। और उस वा, उस वाली battery में वोल्टेज एकदम प्रॉपर रहता है लेकिन टिक नहीं पाता है। जैसे ही हम उसके ऊपर लोड देते हैं तो सारा का सारा मतलब लोड बंद हो जाता है और साढ़े दस वोल्ट पे कट ऑफ कर जाता है। लेकिन इस वाली battery में तो बिल्कुल डेड ही हो चुकी है। अगर इसको चार्ज पे लगाते हैं तो कोई भी रिएक्शन देखने को नहीं मिलता है। फिर उसके बाद मैंने देखा कि रिएक्शन के लिए मीठा सोडा डालते हैं, तो मैंने वो भी डाल के देखा, लेकिन कोई भी रिएक्शन नहीं हुआ। ऐसी battery में दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि इसका जो सेल होता है वहाँ अंदर जो सेल होता है वहाँ से ब्रेक कर जाता है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, मीठा सोडा जब डालते हैं तो इसके अंदर रिएक्शन होता है, लेकिन यहाँ पर आपकी battery पूरी ख़राब भी हो सकती है। उसके पीछे का मैं आपको कारण बता देता हूँ कि जब सेल के बीच वाला जो जॉइंट होता है वो थोड़ा सा वीक हो जाता है तो रिएक्शन की वजह से टूट जाता है, तो यहाँ पर चांसेस ज़्यादा है कि battery ख़राब हो जाए, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं करना है। अगर आपकी battery ख़राब हो जाती है तो एक बार ग्रेविटी चेक करना है, ग्रेविटी उठ जाती है और battery सही हो जाती है तो ठीक है, वरना इसको चेंज ही करना पड़ेगा। उसके अलावा हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा इसको हम एक चीज़ कर सकते हैं, इसको पा, सारा पानी निकाल के इसको धो सकते हैं और दोबारा इसमें पानी डाल के और इसको मतलब एक अच्छे चार्जर से चार्ज करना पड़ता है जो कट ऑफ ना करे पावर को, ठीक है। जब पावर को कट कर देता है तो वहाँ पर ग्रेविटी नहीं उठ पाती है। तो अगर आपको ग्रेविटी उठाने उठाने के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरा एक वीडियो देख सकते हैं जो मैं आपको लास्ट में एंड स्क्रीन में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। उस वाले वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल बता दूंगा किस तरीके से आप लोग अपने घर पे battery की ग्रेविटी उठा सकते हैं, तो इस उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि इस battery को रिपेयर करना है तो किस तरीके से करना है, और इसके अलावा हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, इसकी ग्रेविटी ही हम उठा सकते हैं, रिपेयर नहीं होती है दोस्तों battery, चाहे आप कुछ भी कर लो, ठीक है, चाहे आपने कितने भी वीडियो देख लिए हों। उसके बाद मैं आपको बात करता हूँ जो सील्ड battery होती है उसका, ठीक है। उसमें जो पानी डाल के कुछ लोग चला लेते हैं, सबसे पहली बात उसमें पानी डाल के चलेगी, ठीक है। मैंने चला ली, एक साल चल गई थी, जो मैंने पिछले वाले वीडियो में battery दिखाई थी वो चल गई थी, ठीक है। लेकिन वहाँ पर होता क्या है मैं आपको बता दूँ, जो उस टाइप की battery होती है सील्ड lead acid battery, ज़्यादातर तो मैंने देखा है, मैंने चार पांच battery को इस तरीके से ट्राई किया था, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा होता क्या है कि सारी battery में एक सेल ख़राब हो जाता है। तो ख़राब हो जाने के बाद क्या होता है, जैसे ही हम उसमें सारे में पानी भरते हैं और पानी भर के जो ऊपर के केप लगाते हैं, प्लास्टिक के छोटे छोटे केप आते हैं अंदर की तरफ, उस केप को जैसे ही लगाते हैं उसके बाद चार्ज पे लगाते हैं तो एक जिस जिस भी सेल का मतलब battery का जो भी सेल ख़राब है उसका वो रबर का वो ऊपर का जो ढक्कन होता है वो ब्लास्ट कर जाता है और वहाँ से पानी निकलने लगता है। तो उस उस वाले सेल का सारा का सारा पानी जल्द ही सूख जाता है। तो वो एक प्रॉब्लम उस वाली battery में मेरे को लगा। मेरे पास एक एमरॉन की battery थी, एक साल चली थी दोस्तों, ख़राब होने के बाद पानी डाला और एक साल चल गई थी। तो यहाँ पर आपके नसीब के ऊपर है, ठीक है, चल गई तो चल गई और नहीं चली तो फिर उसको वापस ही देना पड़ेगा, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। मेरे पास दो तीन battery थी दोस्तों, मैंने काफ़ी ट्राई किया, ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं ट्राई किया है, काफ़ी कुछ कर लिया लेकिन नहीं हो पाया है। तभी जाकर मैं वीडियो बना रहा हूँ कि यूट्यूब पे कुछ भी बता देते हैं लेकिन उससे कुछ फ़ायदा नहीं है। अगर आपको रिपेयर करना है तो आप ग्रेविटी इसकी ठीक कर सकते हैं, उसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो I hope तुम्हें ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ तुम्हें नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।